दोस्तों MySimpleGuide में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि MySimpleGuide पर आपको EPF अकाउंट से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स की वीडियो देखने को मिल जाती है। साथ में MySimpleGuide पर आपको अलग-अलग टॉपिक्स पर इंफॉर्मेटिव और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस की वीडियोस देखने को मिल जाती हैं। दोस्तों, जब आप अपने PF withdrawal क्लेम को ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और उसके लिए अपनी लॉगिन डिटेल्स के साथ अपने PF अकाउंट में यूनिफाइड मेंबर पोर्टल पर लॉगिन करते हैं और जैसे ही आप ऑनलाइन सर्विसेज पर जाकर क्लेम ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आजकल कुछ इस तरह से आपको एक एरर आ जाता है, invalid bank account number, kindly update your bank account details through self mode और एम्प्लॉयर। दोस्तों, इस मैसेज में आपको ये बताया जाता है जो आपके PF अकाउंट में बैंक अकाउंट डिटेल्स अपडेटेड हैं वो इनवैलिड हैं, उन्हें या तो आप अपने आप ऑनलाइन या अपने एम्प्लॉयर के थ्रू अपडेट कराइए, जबकि आपके PF अकाउंट में आपकी बैंक अकाउंट डिटेल्स एकदम सही सही अपडेटेड हैं और आपके एम्प्लॉयर द्वारा ऑलरेडी अप्रूव्ड है और इन्हीं बैंक अकाउंट डिटेल से आप पहले भी विड्रॉल कर चुके हैं, उसके बावजूद भी ये एरर आ जाता है। और अगर आप अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स को अपने PF अकाउंट में ऐड करने जाते हैं तो वहां पर भी आपको एक एरर देखने को मिल जाता है और आप अपने PF अकाउंट में अपनी नई बैंक अकाउंट डिटेल्स को ऐड नहीं कर पाते हैं। ये एरर क्यों आता है चलिए जान लेते हैं। उसके लिए आप मैनेज पर जाएंगे और क्लिक करेंगे केवाईसी पर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे आप देखेंगे केवाईसी हिस्ट्री में अप्रूव, रिजेक्टेड, इनवैलिडेटेड ऑप्शन के अंदर आप देखेंगे आपको एक मैसेज दिखाई देगा सर्विस अंडर मेंटेनेंस, यानी कि ये एरर EPFO की एक टेक्निकल एरर है जो कि वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस के कारण आ रही है और कुछ ही दिनों बाद ठीक कर दी जाएंगी। तो इसका मतलब है कि आपको अपने PF अकाउंट में अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स को चेंज करने की जरूरत नहीं है। कुछ ही दिनों में EPFO द्वारा ये एरर ठीक कर दी जाएगी और आप अपने PF withdrawal क्लेम को आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और PF अकाउंट से जुड़ी ऐसी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अभी के लिए धन्यवाद, अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.